अजक कुछ में अब करेंज लागाने वाली हूं तो एक महीन पहले एक डेड़ महीने पहले पहले केलेक्ट किये थे तो आपको दोनी सीट दिखा देती पहले मैं और मेरे पास बस इतने सीट कलेक्ट होपा है ज्ज़ादा सिट पोडिटिस पर बने नहीं थे तो यह जो मैंने एक डेड़ महीने पहले मतलब दो महीने पहले कलेक्ट के थे इनको मैंने फ्रिज में ये कंटेनर में एयर टाइप करके रखी दिया था इस पर मैंने फंगी सेड नहीं लगाया बस ऐसी रख दिया था क्योंकि दो महीने के सीड आराम से ग्रो हो जाते हैं ज्यादा सीड आप देख रहे हैं यह मेरे अभी लगवग दस या पंदरा दिन पहले मैंने इनको कलेक्ट किया है तो मैंने अभी जस्ट इनको अभी पानी में सौक करने के लिए रखा है थोड़ा सा कि डूब जाए थोड़ा से भीग जाए आप चाहे तो ऑवर नाइट भी रख सकते ह तो काफी होता है थोड़ा से भीग जाते हैं तो जल्दी ग्रू होते हैं तो मैंने तो बस जब तक वर्टिंग मेडिया बनाऊंगे तब तक के लिए इसको डूबा दिया है ताक यह थोड़ा से फूल जाएं भीग तो जाएं ही कम से कम और इससे जर्मनेशन ज्यादा अच के लिए इसी में यह थोड़ा से भीग जाएंगे वाले तो थोड़ा संगा कलर चेंज हो गया थोड़ा पानी मतलब 10 मिनेट हो गया लगवग उसको डूबाय हुए और इनको भी हमने डूबा दिया तो देखते हैं इसमें कितने सीड आएंगे मेरे तो वैसे तो यह लगव इसमें ब्रॉट होते हैं अच्छे होते हैं इन मतलब की थोड़ा सा गerc मैं थोड़ा सराइस इसके डालने हूं कि कंकर बत्थर डालूंगी तो बहुत वेट हो जाता है और हमारी ठ्रेट फिर जुकने लगती है उठाने में रखने में इसलिए मैं यह डाल रही हूं तो आप नीचे की सतह पर कुछ भी डाल सकते हैं बजरी वगार डाल सकते हैं मैं हब लेकर बहुत जादा हो जाता है कि अगर फॉल को कवर करने के लिए ही मैं इसको डाल रहे हूं और एक लियर थोड़ी सी पढ़ी रहेगी तो अच्छा रहेगा बात में हमारे जो सेड लेगा वह भी बहुत अच्छे से ग्रोह होती है तो थोड़ा से बस एक पतली से लि यह पोड़ा से बचा हुआ था अच्छा वह बच गया नहीं तो मैंने तो सारा ही कटम कर डाला था तो इसको मिला लेते हैं चलिए इसको रखते हैं भी साइड पर और आप हम बना लेते हैं पॉटिंग मिक्स पॉटिंग मिक्स किस तर से बनाना वह आपको बता देती हूं ह यहां मैंने एक बाग कोको पीट लिया है धूला हुआ कोको पीट मैंने इस तीन से चार बार इसको अच्छे से पानी से दोया हुआ है दो करके सुखाया भी है थोड़ा सा फिर भी इसमिनमी है बहुत ज़्यादा ड्राइन नहीं किया था क्योंकि फिर पाउडर की तरह हो तो बहुत ज़्यादा धूल जैसे उड़ता है तो इसलिए हलकी सी इसमिनमी बना के मैंने रखी हुई है और यह बारीक वाली कंस्ट्रक्शन सेंड जो कि हम घर बनाने में योज करते हैं तो इसको हमको छानना नहीं पड़ा यह ऐसे ही है बाकी आप जैसे मोटी वाली बज हता है नहीं नहीं होती है और एक पर्ट मैंने लिया है मतलब दोम फिससे में डी है दो हिस्सा कोको परिट ली है और यह लगबग दो क्या मतल लिए हैं चलंशेंल बाकी ना दूंपाम्ड़क एंस फेर आड़मिनम्हान बवहुत ज्याधा यूज हुआ सि मैं हरीपार लग जरूरी रहता है और यह देखिए यह पॉटिक मेडिया जल्दे से मेक्स कर लेते हैं तो यह देखिए इस तरह से मैंने पॉटिक मेडिया बना लिया है और आप हम इसमें भारेंगे इसको तो कि अब आप कि अब कि को इस थोड़ा से स्पेस पचा करके बाकिना भारेंगे इसमें जादा जो गहराई है वो जादा नहीं हैं तो इसको उपर उपर तक ही भारेंगे थोड़ा से मतलब कवर करने के लिए बचा करके तो यह देखिए इस तरह से ताकि नीचे रोट बढ़ने के लिए भी जगा रहा है और इस तरह से मुझे लगता था कि कुछ बचे गए लगए फेट बना था बिल्कुल पॉर्टिंग मेडिया और यह देखिए इसको हम अच्छे से बराबर कर लेंगे चलिए इसको हम बराब पानी को चान लेते हैं अब ज्यादा टाइम नहीं मेरे पास इनको डुबा के राखने के लिए तो मैं डायरेक्टर इनको मिट्टी में लगा दूंगी इस जो पोटिंग मेडिया हमने तयार किया है और बाद में देरे-देरे ग्रोव होते रहेंगे तो चलिए निकाल लेत इनको आप दो घंटे पहले अगर दो घंटे या जैसे पाच घंटे छे घंटे के लिए डुबा सकते हैं तो ज़्यादा अच्छा आपको जल्दी ग्रोविंग होगी इसकी तो यह देखिए इसको बने थोड़ा से टीशी पेपर पर डाल दिया है ताकि यह सूख जाने तो रखते नहीं बनेगा जल्दी और एक एक सेड़ ले करके हम थोड़ी थोड़ी दूरी पर रखते जाएंगे इस तरह से यह देखिए बाद में हम हाथ से प्रेस कर देंगे और बहुत यह आसान है इनको ग्रोव करना और सीड़ से बहुत आसानी से ग्रोव हो जाता है अब सीड़ से तयार करिए उसके बाद फिर बहुत अच्छे से मतलब अपने घर पर तयार कर सकते हैं एक प्लांट से अप धेरो प्लांट तयार कर सकते हैं तो यह देखिए इस तरह से हम सीड़ को लगाते जाएंगे रखते जाएंगे एक दो तीन चार पाथ छे साथ आठ नौ दस दस सीड़ मने यहां पर रखे हैं थोड़ा साम इस पेस देंगे नहीं तो बाद में क्या होता रिपोर्टिंग की टाइम जब हम प्लांट निकालते हैं तो आपस में जड़े फस जाती हैं तो थोड़ा थोड़ा अब हम हाथ से इसको इस तरह से प्रेस करते जाएंगे हलका हलका ताकि यह बाद में थोड़ा थोड़ा इसी उपर से एक दम उपर ना रखे रहे हैं थोड़ा सा अंदर चले जाए ज्यादा नहीं दबाना हैं ज्यादा गहराई में कर देंगे आप तो फिर सीड़ आपके जल्दी जर्मि अब बहुत अच्छा टाइम है आप चाहें तो ग्रो कर सकते हैं अर्डेनियम को और अगर आपके पास सीड़ हैं तो चले पूरा इसे तरह से मैं रख लेते हूं उसके बाद दिखाती हैं वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और आप लोगों को फिर देखने में भी प्रॉब्लम होगी सायर मैंने इसमें 11 सीड़ रख दिये हैं कोई नहीं थोड़ा बहुत कम जाता हो जाता है तो पूरे सीड़ बिछा देती हूं देखे मैंने इस तरह से सारे सीड़ डाल दिये और लगबग 165-175 के करीब सीड़ इसमें है जो मैंने पूर करना है इस तरह से इसको हम कवर कर देंगी को वह जब मोटर नहीं गिराना इसलिए हमें थोड़ा-thोड़ा बिछादी है ताकि अच्छे से ढख जाए पानी देने के बाद जोबी सीड़ आपके खूल जाए अगर तो आप उनको दुबारा से दबा करकर कवर कर दीजिये है तो यह देखिए इस तरह से हमने कबर तो यह देखिए अब हम इसमें एक बार अच्छे से पानी देंगे पानी आप इस प्रेयर से देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और इस तरह से देखिए ताकि बीज हमारे हिले डूले नहीं जो हिल जाते हैं दिखने लगते हैं तो उनको अब दोबारा से फिर से कवर कर सकते हैं थोड़ा सा यही मीडिया ले करके तो इस तरह से देखिए हम इसको अच्छे से एक बार गीला कर देंगे पूरा मैंने इसमें थोड़ा से जल्दी पान देने की जरूत नहीं होगी पानी दुबारा आप तभी देजिएगा जब आपको इमेडिया सुखा लगे गीला रहे यह देखिए जैसे कोई कोई शेट दिखने लगे ना तो इनको फिर से कवर कर देंगे इस तरह से और इसको आप चाहे तो किसी चीज से दो तीन दिन के लिए पेपर वगर से ढख सकते हैं ताकि जल्दी जर्मिनेशन हो जाए नहीं रखेंगे तो भी आप सीजन इतना अच्छा हो गया है कि आप आसानी से ग्रोह हो जाएगा तो कुछ करने की भी जरूरत नहीं है सुबा क कि मतलब दो तिन दिन आप चाहे में रखें जैसे ग्रोह होता है तो आप थोड़ी सी जगा पर इसको सिफ्ट कर दीजिए सीड को जहां पर एक घंटे की सुबा की धूप आती हो डायरेक्ट मतलब तेज धूप मत रखेंगा तो बहुत अच्छे आपके सीड जर्मिनेट हो तो बस फ्रेंड्स मिलते नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ